हेलो दोस्तों, आप सभी का दिल से स्वागत है इस चैनल पर और आज हम कंटिन्यू करेंगे vagabond manga का Hozoin arc chapter 59 Hozoin pickle से। इस अमेजिंग manga को लिखा है TAKEHiko Inoue ने। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो vagabond manga के वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, जहां से आप इस manga के वीडियोस को देख स्टोरी आर्क को समझ सकते हैं। Chapter 59 की शुरुआत होजोइन टेम्पल से होती है, जहां मास्टर इनाई होजोइन टेम्पल के लिए पिकल यानी अचार बनाकर लाए हैं। उनका बनाया पिकल सभी को बहुत पसंद आता है, इतना कि आने वाले हर साल वो इसकी उम्मीद करते हैं। मायोई कहता है कि इस साल पिकल कुछ ज्यादा ही अच्छा है, जिनकी बातें इनाई धैर्य से सुन रहे हैं। मायोई कहता है कि उन्होंने भी इनाई की रेसिपी ट्राई की जो इतना अच्छा नहीं बना, ये तो बस इनाई के हाथों की ही कला है। एगॉन देखता है कि मायोई कुछ ज्यादा ही मस्का लगा रहा है। मायोई फिर कहता है कि वो जानना चाहता है कि आखिर इनाई खुद की उगाई सब्जियों से खुद ही बनाकर टेम्पल के लोगों के साथ बांटते हैं। हम सभी इसके लिए आपका दिल से धन्यवाद करते हैं। एगॉन देखता है कि मायोई रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। मायोई मास्टर इंशुन से इनाई के लिए भी दो शब्द की उम्मीद कर रहा है, जो इंशुन कहता है कि पिकल में नमक ज्यादा है। इंशुन की ये बात मायोई को पसंद नहीं आती और वो सबके सामने ही इंशुन से पूछ लेता है कि आखिर बात क्या है। वो जब से मुसाशी से लड़ा है वो बुरी तरह से तिलमिलाया हुआ रहता है। अगर वो लड़ाई ही उसे बहकाने के लिए काफी था तब तो वो होजोइन का सेकंड जनरेशन मास्टर होने के लायक ही नहीं है। तभी एगॉन मायोई को उसकी लिमिट में रहने को कहता है। वो जानता है कि मायोई के जैसे कई लोग हैं जो इंशुन के मास्टर होना बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, खासकर कि वो उनसे कम उम्र का है। एगॉन जानता है कि मुसाशी की फाइट इंशुन के साथ बहुत ही खतरनाक रही थी, लेकिन वो जीत गया। क्या वाकई में इंशुन अभी तक बहका हुआ है? ये चीज तो इनाई ने भी नोटिस कर ही लिया होगा। उसी रात इंशुन मन की शांति के लिए छत पर बैठा है। उसे रह रहकर मुसाशी की याद आ रही है। ऐसा लग रहा है मानो उसके शरीर का सारा खून उल्टी दिशा में बह रहा है। बस रह रहकर मुसाशी के साथ लड़े हुए पल ही उसके सामने घूम रहे हैं। शायद लड़ाई खत्म न होने की वजह से ऐसा हो। वो वहां बैठा बोर होने लगता है। वहीं टेम्पल के अंदर मायोई और दूसरे स्टूडेंट आपस में बात कर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि बहुत से फाइटर क्रिटिकल फाइट के बाद अपने स्पिरिट्स को खो देते हैं, जैसे कि उन्होंने अपना सब कुछ खो दिया। शायद यही इंशुन के साथ हुआ है। वो कभी अपने स्पिरिट्स को हासिल नहीं कर पाएगा। उन्हें उम्मीद थी कि शायद इंशुन इनाई के सामने अलर्ट रहेगा, लेकिन वो नहीं था। अगर ऐसा रहा तो अगला मास्टर मायोई होगा। मायोई भी जानता है कि उसे तो पहले ही मास्टर होना चाहिए था। उस लड़ाई के बाद से मुसाशी की कोई खबर नहीं मिली है। शायद वो अपने घर भाग गया हो। मायोई बताता है कि वो अभी कासुगा माउंटेन पर है और काफी जोरों शोरों से इंशुन को हराने के लिए ट्रेनिंग कर रहा है। और तो और मास्टर इनाई खुद उसे ट्रेनिंग दे रहे हैं। इतना सुनते ही इंशुन की वहां एंट्री होती है। वो देखता है कि वहां एक मॉन्क स्पीयर उठा रहा है। इंशुन सीधा उस मॉन्क पर हमला कर देता है। ये देखते ही सबके होश उड़ जाते हैं। अब इंशुन उन सभी पर टूट पड़ता है। सभी मॉन्क्स खुद को डिफेंड करने की कोशिश भी करते हैं। इंशुन कहता है कि उसे नहीं पता कि मास्टर इनाई क्या करना चाहते हैं, लेकिन मुसाशी उससे लड़ना चाहता है और इस चीज का वो कब से इंतजार कर रहा था। और देखते ही देखते इंशुन वहां सभी मॉन्क्स को लेटा देता है कि तभी उस पर मायोई का हमला होता है, जिसे इंशुन आसानी से डिफेंड कर लेता है। वो मायोई से कहता है कि वो बहुत स्लो है और थोड़ी देर में वो भी कुट जाता है। इंशुन की स्पिरिट दोबारा जाग गई है। वो तुरंत ही किसी को इंक, ब्रश और पेपर लाने को कहता है। इंशुन अब तैयार है। उसकी स्पिरिट और उम्मीद दोनों ही फिर जाग गए हैं।
वहीं इनाई इंशुन का लेटर मुसाशी के पास लेकर जाते हैं, जिसमें लिखा है कि वो मुसाशी के पास आ रहा है, जिसके लिए अब तक मुसाशी ट्रेनिंग कर रहा था। मुसाशी रात को बुद्धा का स्टेच्यू कार्व करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके मन में यही बात चल रही है कि इंशुन कल उससे लड़ने आएगा और रह रहकर मुसाशी को इंशुन के हाथों उसकी मौत दिखाई दे रही है कि कैसे उसकी मौत होने वाली है। मुसाशी बेचैन मन से रात काटने की कोशिश कर रहा है कि तभी अचानक ही मौसम बदलने लगता है और वहां तूफान आ जाता है। ये आंधी मुसाशी के मन में भी है, जिससे मन हटाने के लिए वो दोबारा स्वॉर्ड प्रैक्टिस शुरू कर देता है। वो एक पेड़ के तने पर स्वॉर्ड स्ट्राइक शुरू कर देता है, जिस पर बने एक गठान पर उसे अब इंशुन का चेहरा ही दिखने लगा है। वो भड़क कर दोबारा उस चेहरे पर हमला करने लगता है कि तभी उसे लगता है कि उसके वारों को इंशुन ने रोक लिया और उसका अगला हमला मुसाशी की जान ले लेता है। मुसाशी पर अब इस लड़ाई का प्रेशर भी बढ़ने लगा है कि तभी उसे महसूस होता है कि वहां एक भेड़िया आ गया है। आज मुसाशी के पास उसके लिए खाना नहीं है, लेकिन वो भेड़िया तब भी वहां खड़ा मुसाशी को देख रहा होता है। मुसाशी उसकी मौजूदगी को इग्नोर नहीं कर सकता। गर्मी का मौसम गुजर गया है और अब बरसात आ गई है। वो जो कर सकता था सब कर चुका है। उसे ऐसा लगता है कि भेड़िया उससे बात कर रहा है। वो कहता है कि इतने दिन माउंटेन की ट्रेनिंग से उसे क्या हासिल हुआ, क्या ये बस उसके सेटिस्फेक्शन के लिए था? मुसाशी कहता है कि उसने द ग्रेट होजोइन इनाई के साथ ट्रेनिंग की है, प्रोग्रेस तो हुई है, इनाई महान है, लेकिन वो बूढ़े और कमजोर हो रहे हैं। उनकी ताकत को इंशुन की जवानी के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। अगर ये ट्रेनिंग सिर्फ कुछ महीनों के लिए होती तो कोई भी मास्टर बन चुका होता। और मुसाशी उस भेड़िए को डराकर वहां से भगा देता है। मुसाशी फिर अकेला हो जाता है अपने मन की बेचैनी के साथ। इसे पीछा छुड़ाने के लिए वो होजोइन की तरफ भागता है। वो सुबह तक वेट नहीं करना चाहता, बल्कि खुद पहला हमला करना चाहता है। ये सही भी है, आखिर उसके अपोनेंट को इसकी उम्मीद नहीं होगी। वो इससे खुश होकर इंशुन को सावधान होने के लिए कहता है। आखिर लड़ाई तो शुरू हो ही चुकी है। वहीं होजोइन टेम्पल में इंशुन मेडिटेट कर रहा है। एक बच्चे की तरह वो बहुत एक्साइटेड है कि वो सो भी नहीं पा रहा है। मुसाशी होजोइन टेम्पल पहुंचता है। अभी भी तेज बारिश हो रही है। टेम्पल को देख उसे इंशुन की याद आती है। वो मन ही मन उसे पुकारता है कि वो यहाँ पर आ गया है। शायद ये आवाज इंशुन तक भी पहुंच गई कि उसे लगता है कि कोई आया है। मुसाशी तब भी जस का तस खड़ा हुआ है। उसका इरादा पक्का है और वहां कीचड़ फैला हुआ है। वो आगे बढ़ने के लिए पहला कदम बढ़ाता ही है कि उसे फिर उसकी और इंशुन की भिड़त याद आती है। मुसाशी दोबारा अपने फैसले के बारे में सोचता है कि उसे शिनमिन मुनिसाई का अक्स साफ नजर आता है। वो मुसाशी से कहते हैं कि वो गिरा हुआ है, क्या उसने कोई भी प्रोग्रेस नहीं की है? मुसाशी अपने पिता को देख चौंक जाता है। वो कहते हैं कि जब तुम्हें पता चला कि तुम जीत नहीं सकते तो तुमने सरप्राइज अटैक का सहारा लिया और तुम ये भी नहीं कर पाए। मुसाशी को लग रहा है कि वो सपना देख रहा है। मुनिसाई कंटिन्यू करते हैं, TAKEZO तुम जरा भी नहीं बदले, तुमने अपने डर के सामने हार मान ली है और धोखा करने का सोचा। तुम इंशुन से डर कर भागे थे और अब छुपकर वार कर रहे हो। तुमने ये मुझ पर भी किया था, तुम तब से जरा भी नहीं बदले। मुसाशी जानता है कि वो प्रोग्रेस कर रहा है और वो अजय बनकर रहेगा। इस पर मुनिसाई को गुस्सा आ जाता है। मुसाशी को अभी भी ये सपने जैसा ही लग रहा है। मुनिसाई कहते हैं कि तुम कमजोर हो, कायर हो, जो ताकतवर होने का ढोंग कर रहा है। लेकिन मुसाशी खुद को स्ट्रॉन्ग कहता है। वो अपने अजय बनने की राह पर है और वो मुनिसाई की दखल अंदाजी बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो सबसे ताकतवर है और वो मुनिसाई को रास्ते में आने नहीं देगा, जिसके लिए वो मुनिसाई के अक्स पर वार भी करता है। मुसाशी को अब रियलाइज होता है कि वहाँ कोई नहीं है, लेकिन मुनिसाई फिर कहते हैं तुम जल्द ही मारे जाओगे। शायद ये मुसाशी का वहम था या फिर उसका इंट्यूशन। कुछ समय बाद तूफान वहां से गुजर जाता है और मुसाशी अभी भी वहीं खड़ा हुआ है। वो वापस जंगल आकर खुद को साफ करने लगता है। ये काफी भयानक तूफान था जिसने उसे सेकिगारा की लड़ाई की याद दिला दी। अब उसे भी matahachi का ख्याल आता है, शायद उसने अब तक खुद के लिए नाम बना ही लिया होगा। वो matahachi से कहता है कि उसे नहीं लगता कि वो लंबा जिएगा, शायद वो अपना नाम भी ना बना पाए। उसे ओत्सु की भी याद आती है, उसके बचपन जवानी के हर वो पल जब वो हंसती थी, मुस्कुराती थी, रोती थी। मुसाशी मरना नहीं चाहता। अपने इस अकेलेपन की आखिरी रात में मुसाशी बुद्धा का स्टैच्यू बनाने की कोशिश कर रहा था, जिसका टैलेंट भी उसके अंदर है और उसकी कोशिश उसके अगले दिन की लड़ाई को बयान कर रही थी। वो जानता है कि इंशुन आने वाला है। उसे खुद पता नहीं चला कि वो कब प्रे करने लग गया। इविल डीमन चाइल्ड, यही उसे लोग जिंदगी भर बुलाते रहे हैं। उसे खुद से दूर भगाया, अकेला छोड़ दिया, धुतकारा, घृणा की। लेकिन वो एक स्वॉर्ड्समैन का बेटा था, उन लोगों की तरह नहीं, अपने ही घर में अकेला, इसलिए वो जंगल चला गया। अब जो वो है सो है, उसे खुद का रास्ता तय करना था। सभी ने उससे नफरत की। असल में मुसाशी ने ही उन्हें पीछे छोड़ दिया, उनके बाहियात से गांव को छोड़ा, लेकिन कभी ओत्सु को नहीं छोड़ पाया। उसके साथ टाइम स्पेंड करना मुसाशी को हमेशा से अच्छा लगता था। वही एकमात्र लड़की थी उसके लिए। मुसाशी उसके लिए भी प्रे करता है, वो जहां भी रहे खुश रहे। और देखते ही देखते रात हो जाती है। मुसाशी की एक झटके से आंख खुलती है। वो आसपास देखता है कि अंधेरा हो चुका है, वो सो गया था, दिन बीत चुका है कि तभी उसे कुछ याद आता है। उसने एक और दिन सर्वाइव कर लिया, अब है तो बेतुका, वो कुछ है ही नहीं। अगर वो मरने वाला है तो ठीक है। इंशुन होजान एक ताकतवर योद्धा है जो अब तक उससे मिला है। मुसाशी की फाइनल फाइट इतनी भी बुरी नहीं है, बल्कि ये उसके लिए वरदान है। वहीं जंगल के किसी कोने में मास्टर इनाई इंशुन और एगॉन वेट कर रहे हैं कि तभी वहां मुसाशी आकर पूछता है, तुम लोग अभी तक यहीं हो? इंशुन मुसाशी को देख चौंक जाता है, जिससे मुसाशी माफी मांगता है कि वो सो गया था। ये सुनकर इंशुन को हंसी आ जाती है। उसे विश्वास था कि मुसाशी भागा नहीं है, लेकिन एगॉन को नहीं लगता कि वो सोया होगा। या तो वो वाकई में फियरलेस है या फिर बेवकूफ। इंशुन तुरंत ही अपनी गर्दन चटकाकर अपनी कमर के जॉइंट्स फ्री कर लड़ाई के लिए तैयार हो जाता है, जिसमें इस बार होजोइन इनाई का भाला ही उसका हथियार होगा। और वो मुसाशी से पूछता है, क्या तुम इसके लिए तैयार हो? मुसाशी को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो शांत है और अब दोनों ही अपनी लड़ाई को कंटिन्यू करने के लिए तैयार हैं। और यहाँ पर ये वीडियो खत्म होती है। दोस्तों, हमने चैप्टर 59 से 62 कवर किया है। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।